सभी दोस्तों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पे। यहाँ पर मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ बोर्ड पेपर के जो सॉल्यूशंस हैं वो अपलोड कर रहा हूँ, ताकि आप अपने जो क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशंस हैं उनको देख पाएँ। और कुछ बच्चे जो अभी अभी नाइन्थ से टेंथ में या टेंथ से इलेवेंथ में ऐसे जाते हैं तो उनको भी सॉल्यूशंस की ज़रूरत पड़ती है, वो भी उस क्वेश्चन पेपर को देखने के बाद में उसके सॉल्यूशंस की डिमांड करते हैं। तो इसीलिए मैंने सॉल्यूशंस प्रोवाइड कराए हैं आपको। फुल सॉल्यूशन है, टोटल का टोटल सॉल्यूशन है इसमें। दूसरी बात बता दूं, अगर आपको वीडियो की स्पीड ज़्यादा लगती है तो वीडियो को पॉज करें, क्वेश्चन को पढ़ लें और उसके बाद में उसके सॉल्यूशन को देखें। और कुछ लोगों को परेशानी एक और होती है, जो कमेंट में भी लिखा है, कुछ लोगों ने पर्सनली मैसेज भी किया है कि वीडियो की जो इस ग्राफिक्स है, यानी कि वीडियो की जो क्वालिटी है वो साफ़ नहीं दिखाई देती। तो मैं उन बच्चों को ये बताना चाहता हूँ कि इस वीडियो की जो क्वालिटी है, अभी जो आप वीडियो देख रहे हैं उस वीडियो के ऊपर एक बार केवल अपने उंगली से टैप करिए या क्लिक करिए। क्लिक करते ही आप देखेंगे राइट कॉर्नर में, वीडियो के चार कोने होते हैं तो वीडियो के चौथे कोने में ऊपर की तरफ राइट कॉर्नर में तीन डॉट दिखाई देंगे। उस तीन डॉट पे क्लिक करिए आप। तीन डॉट पे क्लिक करने के बाद एक विंडो खुलेगा, उस विंडो में आपको क्वालिटी का ऑप्शन आएगा। उस क्वालिटी के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपको देखेंगे वहाँ पे क्वालिटी 144, 260, 320, 480 और 720 इस तरह से क्वालिटीज़ होंगे। तो जितना क्वालिटीज़ आप ज़्यादा सेलेक्ट करेंगे उतनी अच्छी वीडियो आपको साफ दिखाई देगी। तो मैं कहूँगा अगर आप 480p quality select करते हैं तो वो बेस्ट है आपके लिए, 480 बहुत ही बढ़िया रहेगी। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि आपने कितने मार्क्स गेन किए हैं इन क्वेश्चन पेपर्स में, और अगर आपका कोई सजेशन है, जैसे कि आप कुछ बताना चाहते हैं इस क्वेश्चन पेपर के बारे में या इस सोल्यूशन के बारे में, तो आपका मोस्ट welcome है। प्लस आप ये भी बताएं कि आपने जो इस क्वेश्चन पेपर में कितने मार्क्स गेन किए हैं, कमेंट के थ्रू आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आपके लिए जो मैंने ये क्वेश्चन है, ये मेन क्वेश्चन है, उसके और पार्ट के भी सॉल्यूशंस प्रोवाइड करा दिए हैं, आप इस वीडियो में उसको देख सकते हैं। यानी कि जिन बच्चों ने मेन पार्ट किया है उनके लिए भी वीडियो इम्पोर्टेंट है, और जिन्होंने और पार्ट किया है उनके लिए भी ये वीडियो इम्पोर्टेंट है। इसमें उनको सभी के सॉल्यूशंस मिल जाएंगे। जिन सॉल्यूशंस में ये बताना ज़रूरी है कि ये सॉल्यूशंस का आंसर ए ऑप्शन या बी ऑप्शन या सी ऑप्शन, यानी कि एमसीक्यूज़ में कौन सा ऑप्शन है और क्यों है, तो उसको भी सॉल्व करके दिखाया गया है इसमें।
अब आपको बता दूं मैं, जैसे ये जो सोल्यूशन आप देख रहे हैं ये बिल्कुल उसी तरह से किया गया है जैसे कि हम लोग बोर्ड एग्ज़ाम्स के जो आंसर शीट होती है उसमें करते हैं, बिल्कुल उसी पैटर्न में इस सोल्यूशन को किया गया है। यानी कि अगर आपने एग्ज़ाम में लिखा होगा तो बिल्कुल आपने इसी तरह का ही जो मेथड है यूज़ किया होगा। ये नहीं कहता हूँ कि वर्ड टू वर्ड मैच होगा, बट कुछ परसेंटेज आपके इससे डिफरेंट होंगे, लेकिन एक्चुअल में आंसर तो आपके यही होंगे लगभग लगभग। ठीक है, जो आपने लिखा है उससे थोड़ा मिसमैच हो सकता है क्वेश्चन का जो आंसर मैंने प्रोवाइड किया है, बट आपके आंसर्स ऐसे ही होने चाहिए। और कुछ क्वेश्चन में अगर आपकी राय है या फिर आप चाहते हैं कुछ सजेशन देना तो मैंने आपको बता दिया है, आप मुझे कमेंट ज़रूर करिए। अगर आपको किसी और दूसरे पेपर का सोल्यूशन चाहिए तो आप भी उसके लिए भी मुझे बता सकते हैं। और इस चैनल पे जो सॉल्यूशंस हैं आपके लिए जो प्रोवाइड किए गए हैं, ये सारे के सारे मैक्सिमम सेट्स को सॉल्व किया गया है इस चैनल पे। और अगर आप किसी भी दूसरे पेपर का सॉल्यूशन देखना चाहते हैं, किसी भी पेपर का सॉल्यूशन देखना चाहते हैं, तो आप जाइए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर आपके बोर्ड की प्लेलिस्ट बनी हुई है क्लास वाइज। मतलब आप टेंथ में हैं तो टेंथ की आपको मिल जाएगी प्लेलिस्ट, अगर आप सीबीएसई हैं तो सीबीएसई बोर्ड से मिल जाएगी, अगर आप आरबीएसई हैं तो आरबीएसई बोर्ड से मिल जाएगी। तो उस तरह से मैंने CBSE, RBSE, MP board, Gujarat board, Jharkhand board और यूके बोर्ड, सभी बोर्ड्स के जो है मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है क्लास के हिसाब से, टेंथ क्लास के भी और ट्वेल्थ क्लास के भी। तो उस पे आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे तो जितने भी वीडियोस हैं जो आपको चाहिए वो वीडियोस सारे के सारे वहाँ पर शो हो जाएंगे, आपको कोई भी वीडियो सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप मेरी बात को शायद समझ चुके होंगे। तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के ओपन कर सकते हैं, आप देखेंगे वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे के सारे प्लेलिस्ट मैंने प्रोवाइड करा रखी है और साथ ही साथ उनके लिंक्स भी मैंने आपको दे दिए हैं। तो आपको लगभग लगभग आपको सारे सेट्स के सॉल्यूशंस भी मिल जाएंगे और क्वेश्चन पेपर्स भी मिल जाएंगे। जो आपको क्वेश्चन पेपर चाहिए वो भी अवेलेबल होगा इस चैनल पे, आप उसको ज़रूर देख सकते हैं। साथ ही साथ ये जो सोल्यूशन आप देख रहे हैं, अगर आपको ये परफेक्ट सोल्यूशन लगता है, क्योंकि मैंने अपनी तरफ से परफेक्ट बनाया है इसको और ये परफेक्ट है, और पूरा का पूरा जो भी मैं वीडियोस डाल रहा हूँ, पिछले कई सालों से वीडियोस मैं डाल रहा हूँ, लेकिन मैंने बहुत ही अपनी एक्टिविटी कम कर दी थी यूट्यूब पे। अभी मैं मेरे पास बहुत सारे मैसेज आ गए, सर आप प्लीज़ अपलोड करिए वीडियोस, सॉल्यूशंस प्रोवाइड कराइए, आपके चैनल से बहुत हेल्प मिलती है। तो मैंने कहा चलो ठीक है, बच्चों के लिए इतना तो कर ही सकते हैं। तो मैंने जो सॉल्यूशंस ये प्रोवाइड किए हैं बिल्कुल ही परफेक्ट सॉल्यूशंस प्रोवाइड किए हैं। ऐसा नहीं है कि दो तीन क्वेश्चन सॉल्व करके छोड़ दिया।
तो बेवकूफ़ बनाने वाला या फिर बच्चों का टाइम बिगाड़ने वाला काम नहीं करना है, किसी के लिए डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं करना है। बस अगर जो बच्चों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है उसे प्रोवाइड कराना है, कराना ही हमारा लक्ष्य है। और अगर आपको किसी भी पेपर का सोल्यूशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के थ्रू कमेंट करके बता सकते हैं। आपको पहले ही बता दिया है कि वीडियो की स्पीड ज़्यादा लगती है तो आप वीडियो को पॉज करके आराम से देख सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, अगर आपने ये वीडियो शेयर नहीं किया अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी इस वीडियो सॉल्यूशन को देख करके अपने आप को जज कर सकें, अपने आंसर्स को मैच कर सकें और साथ ही साथ चैनल को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब भी कर सकें, तो ज़रूर शेयर करिएगा। और आपने अभी तक अगर शेयर नहीं किया है तो अभी शेयर बटन दबा दीजिए, लाइक नहीं किया है तो लाइक बटन भी दबा दीजिए, क्योंकि आप भूल जाएंगे। ये जो सारे पेपर्स हैं ये मैं आपको यूं ही प्रोवाइड कराता रहूँगा विद सोल्यूशन। और दूसरी बात मैं बता दूं, अगर आपके कोई कज़न या कोई रिलेटिव दूसरे बोर्ड में है, यानी कि वो यूके बोर्ड में हो या फिर यूपी बोर्ड में हो या फिर एमपी बोर्ड में हो या उत्तराखंड बोर्ड में हो, बिहार बोर्ड में हो, राजस्थान बोर्ड में हो या हरियाणा बोर्ड में हो, Gujarat Board में हो, किसी भी बोर्ड में अगर आपका कोई प्रिय स्टूडेंट है या फिर आपका भाई है या कज़न है या आपकी सिस्टर है या दूर के रिलेशन में भी हैं, तो आप उनको भी ये चैनल का रेफरेंस दे सकते हैं। वो इस चैनल पे आकर के जुड़ सकते हैं। इसकी लिंक आप शेयर कर सकते हैं। वहाँ पे शेयर का ऑप्शन आता है, शेयर के ऑप्शन में जा कर के आप कॉपी लिंक भी कर सकते हैं और डायरेक्ट व्हाट्सएप से या फेसबुक से या इंस्टाग्राम से, जैसे भी आप चाहें वैसे शेयर कर सकते हैं। इससे उन बच्चों की काफ़ी हेल्प हो पाएगी। मैंने सभी बोर्ड्स के पेपर यहाँ पे अवेलेबल करा दिए, इसीलिए मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ, ताकि आप अगर किसी और बोर्ड से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए भी ये जो वीडियो देख रहे हैं, ये इसमें जो जानकारी दी जा रही है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए। और आप जब भी आपके मन में कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट के थ्रू उस क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। मेरे चैनल पे जितने भी कमेंट आते हैं, मैक्सिमम 99% कमेंट्स के रिप्लाई दिए जाते हैं। हर बंदे को रिप्लाई दिया जाता है, चाहे वो कमेंट 1000 आए या फिर 50,000 आए, हर बच्चे के जो रिप्लाईज़ हैं उन पे कमेंट का जो है रिप्लाई हमेशा प्रोवाइड किया जाता है, ताकि उनको प्रॉपर आंसर मिल सके, सॉल्यूशन मिल सके और वो अपने आप को मतलब ऐसा ना समझे कि हाँ उनकी कोई हेल्प नहीं कर पा रहा या कोई उनको सुनना नहीं चाहता। तो आशा करता हूँ आपको ये बात तो यहाँ तक क्लियर हो गई है।
इसके अलावा जो आपके हाफ ईयरली या मिड टर्म के एग्ज़ाम्स जो होते हैं आपके, उनके लिए भी मैं पेपर्स आपको अवेलेबल जल्द से जल्द और भी करा दूंगा। कुछ पेपर्स मैंने ऑलरेडी अवेलेबल करा दिया है। साथ ही साथ अगर आप देखेंगे तो प्लेलिस्ट में जाकर ही आपको पता चलेगा कि आपने जो पेपर्स आपको जो चाहिए वो यहाँ पर अवेलेबल हैं या नहीं है, या फिर उनके सॉल्यूशंस अवेलेबल हैं या नहीं है, तो आप मुझे कमेंट के थ्रू भी बता सकते हैं। दूसरी बात, इस पर आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे। क्वेश्चन पेपर्स जो हैं आपके प्रीवियस ईयर्स के सारे के सारे प्रीवियस के, के प्रीवियस ईयर्स के सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो उन क्वेश्चंस के थ्रू आप ये देख सकते हैं कि आप जो एग्ज़ाम देते हैं या आप एग्ज़ाम जो देने वाले हैं उसका जो पेपर है, क्वेश्चन पेपर है, उसका पैटर्न क्या है, मतलब किस तरह के किस हिसाब से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और अगर आप तीन चार साल के पिछले चार पाँच साल के पेपर्स अगर आप सॉल्व कर लेते हैं तो आप समझिए कि आपने सेवेंटी परसेंट अपना सिलेबस को कवर कर लिया है, बाकी बचा थर्टी परसेंट, तो वो आप रेगुलर बेसिस पे कर सकते हैं। प्लस आपको पैटर्न भी मालूम चल जाएगा। इससे फ़ायदा ये होगा कि जब आप एग्ज़ाम में जाएंगे तो आपके सामने जब क्वेश्चन पेपर आएगा तो आपके लिए वो क्वेश्चन पेपर नया नहीं होगा, ऐसा लगेगा कि आपने ये एग्ज़ाम पहले दे रखा है और आप अपने आप को कंफर्ट जोन में फ़ील करेंगे और क्वेश्चन के आंसर देने में आपको आसानी होगी। क्वेश्चन पेपर को पढ़ना ईजी लगेगा, आपको समझना ईजी लगेगा अगर आपने पहले से ही।